Hello friends, welcome to Pragati GuruCool. आज मैं आप सभी के लिए five most important question interview के जो क्वेश्चंस होते हैं वो लेकर के आई हूँ और आशा करूँगी कि आपको ये वीडियो पसंद आए। वीडियो पसंद आएगी तो लाइक करना ना भूलें और वीडियो को पूरा ज़रूर देखें क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप अगर किसी भी interview के लिए जा रहे हैं तो आपसे ये क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इवन आप अगर किसी कॉलेज में एडमिशन के लिए जा रहे हैं तो मे बी आजकल बहुत सारे कॉलेजेस में एक क्विक interview राउंड होता है तो वो आपसे लिया जा सकता है, तो ये उसमें भी आपको बेनिफिट होगा। तो पूरी वीडियो देखना ना भूलें और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना ना भूलें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इससे रिलेटेड और टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप कमेंट ज़रूर करिए। तो आइए देखते हैं first question, what is your strength. पहले तो आपका नाम वाम हो जाएगा, उसके बाद ये क्वेश्चंस होते हैं। व्हाट इज़ योर स्ट्रेंथ, तो आप बोल सकते हैं I am a quick learner and a great team player. ये दो इंपॉर्टेंट चीज़ें किसी भी इंसान के लिए चाहिए होती हैं, तो ये आप बोल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है व्हाट इज़ योर वीकनेस, तो आप बोल सकते हैं I can concentrate on one thing at a time, कि मेरी यही वीकनेस है कि मैं एक टाइम पे एक ही चीज़ पे कॉन्सेंट्रेट करता हूँ, क्योंकि वो आपके स्ट्रेंथ में भी काम आएगी। कभी भी आप ऐसी वीकनेस मत बोलिए जिससे वो सिर्फ वीकनेस हो, ऐसी वीकनेस बोलनी चाहिए जो मतलब आप एक टाइम पे एक ही चीज़ पे फोकस करेंगे तो वो तो अच्छी बात है क्योंकि वो काम अच्छे से होगा, तो ये एक स्ट्रेंथ के रूप में काम आ जाती है। तो ऐसी वीकनेस यूज़ करनी चाहिए, हमेशा बोलनी चाहिए जो कभी भी वीकनेस ना लगे। पहली और ये मतलब बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको आगे में भी बताई गई हो या फिर पहले बताई गई हो, तो ये क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है how do you see yourself five years from now, तो आप बोल सकते हैं I see myself in a senior position managing important portfolio of this company. पाँच साल में तो आप ऑब्वियसली मैनेजरियल सीनियर पोजीशन पे ही अपने आप को देखेंगे, तो आप बोल सकते हैं ऐसे। नेक्स्ट क्वेश्चन है why should we hire you, तो आप बोल सकते हैं if you hire me it will be a great platform to showcase my skills. अगर आप मुझे सेलेक्ट करते हैं तो ये बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म होगा, अच्छा पोजीशन होगा, अच्छी जगह होगी मेरे स्किल्स को दिखाने के लिए। The goal I set I ensure to compare them within stipulated time. जो भी आप गोल मुझे देंगे उसको आप कंपेयर कर सकते हैं with in a time frame कि मैंने अचीव किया है कि नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है reason behind leaving your last job. ये उनके लिए होता है जो एक्सपीरियंस वाले होते हैं और उनसे ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है जो पूछा जाता है। तो आप कह सकते हैं in order to enhance my skill set I am looking for a better opportunity. बस फ्रेंड्स, कभी भी अपनी करंट कंपनी की बुराई नेक्स्ट कंपनी में नहीं करनी चाहिए, क्योंकि आप जहां interview दे रहे हैं आपको नहीं पता जो एचआर सामने बैठी है या टेक्निकल टीम जो बैठी है उनको आपकी प्रीवियस कंपनी के जो आपके करंट बॉस होंगे, एचआर होगी, वो उनसे कनेक्ट ज़रूर होंगे, क्योंकि कभी भी कोई कंपनी जो होती है वो एक दूसरे की फील्ड से रिलेटेड एचआर और ये सब जो टेक्निकल टीम होते हैं ना, वो एक दूसरे को बहुत अच्छे से जानते हैं। और अगर आप कभी भी अपनी कंपनी की बुराई करते हैं तो वो समझ जाते हैं कि ये यहाँ भी आके बुराई करेगा। और कभी भी सैलरी हाइक और ये सब का मतलब आपको ये सारी बातें बोलने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि आपका क्रॉस वेरिफिकेशन होता ही है और उसमें वो सारी चीज़ें पता चल जाती हैं जो एक्चुअल होती हैं। तो ये सिंपल सा रीज़न आप दे सकते हैं कि इन्हेंस माई स्किल सेट, ये एक बहुत ही परफेक्ट जवाब होता है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और ऐसी और रिलेटेड वीडियो के लिए कमेंट ज़रूर करें ताकि मैं आपको वो वीडियोस पहुंचा सकूं। Thank you.